कहां जा रहे हो, sir? मैं जरा एक अर्जन काम से जा रहा हूँ, आता हूँ, मैं ठीक है? Sir, लेकिन अभी हमें एक पेशन के इंपोर्टिन ओप्रेशन के लिए रहना है. मैं कुछ बड़ा ओप्रेशन नहीं है नीदी, तुम अकेली हैंडल कर लोगी. मुझे जरा काम है, आता हूँ, मैं ठीक है? Sir, यह अकेले हैंडल करने की बात नहीं है. Sir, यह आपका रोज़का हो चुका है. आप आधिवाक्स हॉस्पिटल में रहते ही नहीं हैं, गाइब रहते हैं. नहीं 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 दिया, ऐसा कुछ नहीं है. और वैसे भी, तुम्हें जवाब देनी के ज़रुरत हैं. Sir, आपको जवाब तो देना ही पड़ेगा. कुछ दिनों पहले, एक पेशन का एक्सिडेंट हुआ था. जिसे ऑपरेशन के सख्त ज़रुरत ही, Sir, लेकिन आप आप हॉस्पिटल में नहीं थे. जिसकी वज़े से उसकी जान चली गई, Sir. क्योंकि आप अपने प्राइवेट क्लिनिक पे थे. क्यों, Sir? सीनियरू तुमारा, जबान समाल के बात करो. Sir, आपको जवाब तो देना ही पड़ेगा. आपको क्या लगता है? हाँ, पैसे ही तमाशा करते रहेंगे, और कोई कुछ नहीं करेगा. जितनी आवकात है, उतनी बात करो. दुमकी किसे देरी है? क्या कर लोगी? हाँ? अभी बताती हूँ, Sir. क्या कर लोगी? ऑफिसर! हेलो, मिश्टर इसी. क्यस? मैं गवर्मेंट ओफिस्टे आया हूँ. पर मिश्टर इसी नहीं आपके खिलाब कंप्लेंट किया है, कि आप उस्पिटल में टाइम पर नहीं आते, पर आप अपना प्राइवेट क्लीनिक चलाते हूँ. नहीं, Sir. रहसे कोई बात नहीं है. जूट बोल रहा है, Sir. नहीं, Sir. मैं सच पोड़ रही हूँ. अगर आपको मेरी बात पर रेकी ही नहीं है, तो आप यहां के कंपाउंडर राकेश से पूछ लीज़े. राकेश, राकेश, इनको बताओ, कि रिशी सर अपना प्राइवेट क्लीनिक चलाते हूँ. यहीं नहीं, Sir. इनकी वज़े से एक पेशन्ट की जान भी जा चुकी है, क्योंकि उसको आपरेशन की सक्त जरूरत थी और, Sir, हॉस्पिटल में मौजूद नहीं थी. पेशो की लारश में तुम इतना गिर गए हैं, तुम लोगों की वज़े से लोग गवर्मेंट को ब्लेम करते हैं. तुम्हारा तो मैं लाइसन्स रत करवा करऊ रहा हूँ. नहीं, Sir, ऐसी कोई बात निया, Sir. राकेश, क्यों जूट बोल रहे हो तुम, क्या भीगाड़ा है मैंने तुम्हारा सर देखे, मेरी घर पे मेरी वाइफ है, मेरे माबाप है उनकी जिम्मेदारी है सर मुझ पे, अगर यह लाइसेंस कैंसल हो गया तो मैं क्या करूँगा राकेश, क्यों एसी बात करें जूट बोल रहे हैं, यह सब नाता, पुलिस पेसर में जाकेश, मैं अबी पुलिस को बुताता है रुकेश, सर, पुलिस को बनानी कोई जवरत नहीं है रिशी सर बेगुना है, निधी मैम ने मुझे ऐसा जूट बोलने के लिए लिए राकेश, राकेश, तुम ने क्या बोल रहे हो, और इन्हों ने मुझे पैसे भी दिये थे, आम सॉरी मैम अगर इसे भले इंसान के बारे में ऐसे जूट बात बोलूगा और उनका नुकसान होगा तो मैं अपने आपको कभी माफ नहीं कर पाऊँ राकेश, तुम ये क्या बोल जेओ, राकेश, तुम ने कहा था ना, कि तुम सर को एक्सपोस करना है मेरी मलत करोगे, तुम जानते हो ना कि रिशी सर का प्राइवेट क्रीनिक है, बोलो, तुम जूट क्यों बोल जेओ, बोलो सर माने जाहिए आपको, आपके सिन्यर डोक्टर के खिलाब ऐसा जूट बोलते हुए, लाइसेंस अब इनका नहीं, बल्कि आपका रध होना चाहिए, लेकिन सर, मैं अब इस पुलिस को बलाता हूँ सर, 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 रुख जालिए, जाने से पहले आप ये देखिए लुम्राकेश, जितना कहता हूँ, उतना कर, ए डॉक्टर निदी को मुझ पे शक हो गया है कि मैं अपना प्राइवेट क्लिनिक चलाता हूँ, अगर इसने कंप्लेंट कर दी, तो क्लिनिक बंद हो जाएगा, और तेरा भी जो कमीशन आता है वो भी बंद हो जाएगा, इसल महां भूड़े, उन्की तोफेकल ठीक ने रहती, प्लीज, माफ कर दीजे, और किया करूँ है, अगर यह कैंसल हो गया लाइसमस, प्लीज, सबचिशिश टीशिव तर मेंसे के जल पार जाएगा, जब तुम्हे जेल होगी ना, तब ढुर्यकल ठिकाने आएगी, चला मेर सा इस पो कि अजड़ आवार बाब बाब का बाब कर दो कि अलुआख पर श्रीजिभ विक झालुवाँ तो कि अलुआ है जड़ी बाब कि अंटरी नड़ी है